तो बेसिकली जैसे गाइज हमारा ये एक डायग्राम था, इसमें हमने देखा था कि कैसे इसमें हमारे जो मेन थ्रेड है उसमें क्या रहेगा, सिर्फ क्लिक्स रहेंगे या और कोई फंक्शनैलिटी या रिजल्ट आएगा। और जो हमारा बैकग्राउंड थ्रेड है उसमें कौन सा रहेगा, हमारा Async Task रहेगा। और गाइज जब ये Async Task क्या हमारा फुलफिल हो जाएगा तो ये जो बैकग्राउंड थ्रेड है क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, सिर्फ हमारा मेन थ्रेड ही बचता है। तो यहाँ पे बेसिकली हमने Async Task में क्या डालनी थी, हमें एच टी टी पी रिक्वेस्ट डालनी थी, क्योंकि उसका हमें नहीं पता वो कितनी देर लगाएगा इन्फॉर्मेशन फेच करने में, क्योंकि एकदम तो गाइस अगर आप कहीं पे कोई रिक्वेस्ट इंटरनेट का पेज खोलते हो तो ऐसा तो नहीं है एकदम आपको सारे कंटेंट मिल गए, राइट। उसमें थोड़ा टाइम लगता है, हो सकता है कोई इमेज पहले लोड हो गई हो, टेक्स्ट बाद में लोड हो रहा हो, या फिर कोई चीज़ और बाद में उसमें पेज में लोड हुई हो, तो वो किसमें, क्योंकि बैकग्राउंड में चल रहा है गाइस, वो फ्रंट में तो आपको यूआई दिख रहा है, जो जो चीज़ें रिसीव होती जा रही हैं आपको वो दिख रहा है, राइट। तो ऐसा थोड़ी ना है, अगर आप गाइस थोड़ा सा इमेजिन करके देखो, अगर ये चीज़ ऐसी होती कि जैसे हमने वेब पेज खोला, राइट, और उस पर जब तक आखिरी इमेज तक नहीं लोड हो जाती तब तक आप उस पर क्लिक नहीं कर सकते। तो गाइस हमारी क्या फंक्शनैलिटी क्या हो जाती है, बुरी हो जाती है, राइट। पूरा वो वेब पेज का जो प्रोसेस था वो हो जाता है गड़बड़। अब इसमें क्या होता है गाइस, अगर हमारा जो वेब पेज होता है, जैसे आपने कोई वेब पेज खोला तो उसमें ज़रूरी नहीं होता सारी चीज़ें लोड ही हो जाएं। जैसे अगर सारी इमेजेस लोड भी नहीं हुई, हम तब भी उस पर क्लिक करके दूसरा फंक्शनैलिटी अप्लाई कर सकते हैं। मतलब जैसे अगर मैंने कोई वेबसाइट खोली है, उस पर अलग अलग लिंक है। अब गाइस हो सकता है सारी चीज़ें लोड ना हुई हो, लेकिन मुझे फर्स्ट वाले लिंक की ज़रूरत है, मुझे ज़रूरत नहीं है कि पूरी वेबसाइट लोड हो। तो मैं सिंपल क्या करूंगा, क्लिक करूंगा तो ये वाला जो एच टी टी पी रिक्वेस्ट थी वो चाहे कंप्लीट हो या ना हो, मेरा जो रिजल्ट था, जो चीज़ की मुझे ज़रूरत थी वो मैंने क्लिक करा, दूसरा कोई प्रोसेस होना शुरू हो गया होगा, राइट। तो इससे हमें क्या आसानी होती है गाइस कि हमारा जो यूआई है उस पर नहीं करना है, तो ये वाला इसमें किस में रखेंगे, बैकग्राउंड थ्रेड में रखेंगे। तो बेसिकली गाइस हमारा क्या बैकग्राउंड थ्रेड के लिए तो क्या यूज़ करते हैं, Async Task यूज करते हैं जिसमें रिक्वेस्ट जाएगी हमारी, और जो हमारा मेन थ्रेड होगा उसके लिए क्या यूज करेंगे हम, मेन एक्टिविटी। अब गाइस एक चीज और, अब हमें ये देखना है कि कैसे, अब हमें ये देखना है कि हमारा जो बैकग्राउंड थ्रेड है उसको कनेक्ट कैसे करेंगे हम, क्योंकि गाइस अब अगर आपको यूज करना है, आपको लिखना है को, कोई चीज, तो अब जैसे हमारा कोई टास्क तो है बैकग्राउंड में, कोई हमारा फोरग्राउंड में है, फोरग्राउंड में मतलब मेन थ्रेड में, तो हम वो कैसे सिंक करेंगे दोनों चीजों को, इसमें वो देख लेते हैं उसका क्या लॉजिक है। तो इसके लिए एक दूसरा मेथड यूज करेंगे गाइस, वो कौन सा होता है, ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट मेथड। तो पोस्ट एग्जीक्यूट मेथड मतलब गाइस कि जब हमारा बैकग्राउंड में, जैसे हमारी वेबसाइट लोड हो रही है गाइस बैकग्राउंड में, तो जब उसका रिजल्ट आ जाए पूरा तो वो क्या हो जाए, मेन थ्रेड में चली जाए। तो हमारा जो रिजल्ट आएगा वो किस में आएगा, ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट। ये भी इसका क्या है, एक मेथड है, कॉल बैक मेथड है गाइस, किसका, Async Task का। जैसे डू इन बैकग्राउंड है, ऐसे ही ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट एक कॉल बैक मेथड है Async Task का। लेकिन गाइस में आप चीज, आप लोगों को एक चीज देखनी होगी कि हमारा जो डू इन बैकग्राउंड था वो किसमें है, बैकग्राउंड में है। क्या है ये आप देख सकते हो, फेडेड कलर से है, राइट, ग्रे उस बैकग्राउंड है, तो क्यों, क्योंकि ये बैकग्राउंड में है। और जो हमारा पोस्ट एग्जीक्यूट है वो क्या है, फोरग्राउंड में, मतलब यूआई में आ रहा है गाइस वो। पोस्ट एग्जीक्यूट यूज करेंगे हम मेन थ्रेड के लिए, do in background callback method use करेंगे हम बैकग्राउंड में कोई चीज रन करने के लिए गाइस। अब गाइस हमारा क्या था मेन कि हमारा जो रिजल्ट था वो कैलकुलेट हो रहा है। अब जैसे हमने कोई चीज़ रिक्वेस्ट करी, उसका रिजल्ट भी आया होगा कुछ ना कुछ, जो फाइनल रिजल्ट आया होगा वेबसाइट का, तो वो किस में करा हमने, रिजल्ट में करा, रिटर्न कर दिया बैकग्राउंड में, राइट, कि कैलकुलेट होता रहे, वो पूरी प्रोसेस होता रहे, जैसी वो प्रोसेस हो जाए पूरा, वो क्या कर दे, रिटर्न कर दे उस वाले रिजल्ट को। और गाइस ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट हमने क्या कर लिया, पैरामीटर ले लिया, रिजल्ट को फेच कर लिया। अब आप देखो यहाँ पे हमने क्या थोड़ी सी यहाँ पे हमारी फ्रेमवर्क की क्या है एडवांटेज आया कि हमें जो प्रोसेस बैकग्राउंड में करना था वो तो किसमें हो गया, बैकग्राउंड में रिजल्ट कैलकुलेट करने के लिए यूज कर लिया हमने। और जो मेन थ्रेड में लेना था हमें, जो यूआई में दिखाना है गाइस, तो वो किसमें ले लिया, पोस्ट एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूट में ले लिया, जो क्या है हमारा यूआई बेस्ड है, मतलब जो मेन थ्रेड पे दिखेगा। तो उसमें हमने एज अ पैरामीटर फेच कर लिया इसे किसमें, मेथड में अपने, और ये किसमें दिखा देगा गाइस, जो हमारा मेन यूआई है, मतलब बैकग्राउंड में ना रन होके किसमें रन होगा, मेन थ्रेड में रन होगा। अब गाइस इसमें एक चीज और भी है, जैसे हमारा डू इन बैकग्राउंड है ऑन, ये क्या है गाइस, बैकग्राउंड तो तभी स्टार्ट होगा ना, क्योंकि एक तो बैकग्राउंड में हो रहा है, एक एग्जीक्यूट रिजल्ट आने के बैकग्राउंड का रिजल्ट पूरा होने के बाद मिल रहा है, लेकिन उससे पहले का भी कोई ना कोई प्रोसेस होगा। तो उस प्रोसेस के लिए कौन सा मेथड कॉलबैक मेथड यूज करेंगे हम, उसके लिए कौन सा मेथड यूज करेंगे guys, callback method on pre execute. तो प्री एग्जीक्यूट मेथड यूज होगा गाइस किस लिए, जो हमारा पहले प्रोसेस स्टार्ट भी तो होगा गाइस, एग्जीक्यूट होनी कोई चीज शुरू होगी, फिर उसका जो प्रोसेस है वो बैकग्राउंड में ले लिया हमने, और जो उसका रिजल्ट है, जो हमारा प्रोसेस हुआ राइट, उसको फिर से हमने किसमें ले लिया, मेन थ्रेड में ले लिया। तो मेन थ्रेड में पहले एक चीज रन हुई, फिर हमारी वो चीज बैकग्राउंड में चली गई, फिर दोबारा से जब वो चीज कंप्लीट हो गई फिर से किसमें आ गई, मेन थ्रेड में आ गई। तो गाइस इससे क्या हुआ हमारा, सिंपल एक हमने रिक्वेस्ट करी, रिक्वेस्ट मेन थ्रेड में थी, जब हमने क्लिक करा तो मेन थ्रेड में थी, उसके बाद जो उसका प्रोसेस हुआ वो बैकग्राउंड में चला गया, और जब उसका रिजल्ट आया तो वो किसमें आया गाइस, बैकग्राउंड में आया। तो इससे हमें बेनिफिट क्या हुआ, जो हमारी प्रोसेसिंग थी गाइस वो तो हो गई बैकग्राउंड में, और जो हमारे एकदम रिजल्ट दिखते रहे, जैसी वो चीज पूरी होती गई हमें रिजल्ट दिखते गए उसके, तो उससे हमें बेनिफिट क्या हुआ गाइस, हमारा जो यूजर इंटरेक्शन है वो क्या नहीं हुआ, कहीं हॉल्ट नहीं हुआ, मतलब रुका नहीं कहीं पे। आपने क्लिक करी, एक प्रोसेस शुरू हो गया, अब वो हो रहा है, जैसे लोड हो रही है वेबसाइट, अब वो बैकग्राउंड में लोड हो रही है। जैसे किसी की अगर इंटरनेट स्पीड अच्छी ना हो गाइस, कोई अपने डेटा मोबाइल से कहीं करो और वहां पे सिग्नल अच्छे ना आ रहे हो आपके, आपने वेबसाइट तो लोड कर दी, अब हल्के हल्के उस पर देर तक घूमता रहता है राइट, उसका जो लोडिंग का ऑप्शन होता है, तो वो क्यों घूम रहा है, क्योंकि बैकग्राउंड में प्रोसेस चल रहा है और वो एक एक चीज फेच कर रहा है, फेच कर रहा है, क्योंकि उसे टाइम लग रहा है। लेकिन गाइस उसमें हमें बेनिफिट क्या है, हमें दिखते जा रही है कि क्या क्या लोड हो रहा है, हमारा जो यूजर इंटरेक्शन है वो उसकी वजह से क्या रुक नहीं रहा है, कि हमें वेट नहीं करना पड़ रहा कि जब तक पूरी लोड ना हो जाए तब तक हम उसमें कुछ और नहीं कर सकते। तो इससे हमें बेनिफिट क्या होता है, प्री एग्जीक्यूट हमारा क्या आ गया, जो पहले फंक्शन मेथड चला, फिर बैकग्राउंड में और दूसरे फंक्शन होते गए, और पोस्ट एग्जीक्यूट में जो उसका पूरा फाइनल हमारे पास क्या आया, डेटा आया, वो आ गया गाइस। तो ये हमारे तीन मेथड्स हैं जो हम यूज करते हैं। कॉल बैक मेथड्स होते हैं गाइस Async Task के, जो हम यूज करेंगे किसमें, अपने अर्थक्वेक वाले उसमें, राइट, अर्थक्वेक रिपोर्ट वाले उसमें यूज करेंगे बाद में, और देखेंगे कि कैसे कैसे हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब गाइस जैसे एक चीज और होती है, जैसे आप कुछ कभी कभी कोई फाइल होती है हमारी, वो ज्यादा टाइम ले रही है प्रोसेस में। जैसे अगर आप कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हो, बड़ी फाइल है सौ एम बी की, दो सौ एम बी की, तीन सौ एम बी की, और आपका जो डेटा है, अगर आप फाइबर यूज नहीं कर रहे हो या ब्रॉडबैंड यूज नहीं कर रहे हो, तो आपका बेसिकली क्या होगा, वो जो डाउनलोड स्पीड होगी वो होगी स्लो, राइट। अब ऐसा तो है नहीं आपने उस पर एकदम से क्लिक करा, जैसे प्री एग्जीक्यूट मेथड आया हमारा, राइट, हमने कॉल बैक मेथड करा, प्रोसेस शुरू हो गया, अब वो बैकग्राउंड में हो रहा है, लेकिन अब उसमें टाइम तो लग रहा है, राइट, और उसका रिजल्ट एकदम तो होगा नहीं, तो ये किसमें डाल दिया हमने, बैकग्राउंड में डाल दिया गाइस। क्यों? क्योंकि इसे लगेगा टाइम। अब लेकिन गाइस हमें इसकी प्रो-, प्रोग्रेस भी दिखानी है। अब ऐसा तो है नहीं हमेशा, आपको कैसे पता लगेगा एज अ यूजर कि यार अब कोई डाउनलोड हो रही है गाइस, अब आप हो सकता है भूल जाओ, कोई और काम करने लगो, राइट। तो हमें यूजर को ये भी बतानी है कि इतनी हो रही है, इतनी हो चुकी है और कब तक हो जाएगी। तो एक तो हमें प्रोग्रेस बतानी है और यूजर को नोटिफाई करना है कब, जब वो चीज कंप्लीट हो जाएगा गाइस। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं गाइस, एक तो हमारा प्री एग्जीक्यूट हो गया मेथड शुरू करने के लिए उसको, फिर हमने बैकग्राउंड ले लिया। बैकग्राउंड में गाइस हमने क्या दिखा दी उसे, पब्लिश प्रोग्रेस। जो हमारी बैकग्राउंड में क्या चल रही थी, प्रोग्रेस चल रही थी, वो भी हमने क्या दिखा दी उसे। इसके लिए कौन सा मेथड फंक्शन मेथड यूज करेंगे, ये भी कौन सा एक बैकग्राउंड मेथड है जो बैकग्राउंड मेथड में ही यूज करेंगे, क्या है, पब्लिश प्रोग्रेस। तो इसमें दिखा दी जो भी पब्लिश प्रोग्रेस होगी वो अपने आप क्या होती रहेगी, अपडेट होती रहेगी गाइस बैकग्राउंड में ही। और फिर से मेन थ्रेड में किसमें आ जाएंगे, ऑन प्रोग्रेस अपडेट में। एक और क्या है, मेन थ्रेड का फंक्शन मेथड है, और ये मेथड किसका है, Async Task का है गाइस। तो इससे क्या बेनिफिट है हमें कि हमें प्रोग्रेस अपडेट मिलती रहेगी किसमें, यूआई में। गाइस जो उसकी प्रोग्रेस है वो तो चल रही है बैकग्राउंड में, लेकिन जो अपडेट है हमें मिल रही है उसमें किसमें, मेन थ्रेड में। तो इससे हमारी क्या आसानी हुई कि जैसी हमारी जो अपडेट है वो पूरी होगी, यूजर को क्या मिल जाएगी, उसकी अपडेट की नोटिफिकेशन मिल जाएगी कि भैया तुम्हारा ये जो प्रोसेस है ये हो चुका है पूरा, और उसका जो रिजल्ट है वो किसमें मिल जाएगा हमें, पोस्ट एग्जीक्यूट मेथड में मिल जाएगा, कॉल बैक मेथड में। तो गाइस अब थोड़ा से Async Task की क्या देख लेते हैं, डॉक्यूमेंटेशन देख लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो ये क्या है, बेसिकली मैंने आपको बताया था public abstract class async task. तो Async Task की जो Async क्लास जो होती है वो किसमें होती है, एब्स्ट्रैक्ट क्लास होती है, और उसको बेसिकली हम क्या करते हैं, यहाँ पे आप देख भी सकते हो async task enable proper and easy use of the UI thread, मतलब यूजर इंटरफेस जो थ्रेड होता है उसको हैंडल करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, Async Task यूज करते हैं, जो हमें क्या करता है, इनेबल करता है बैकग्राउंड एप्लीकेशन और रिजल्ट को पब्लिश करने में, राइट।
तो बेसिकली ये तो हो गया गाइस हमारा Async Task. अब इसके क्या है, हमारे मेथड्स भी हैं। अब जैसे हम यहाँ पे शुरू करते हैं प्रोटेक्टेड जो मेथड्स होते हैं इसके, आप देखोगे सबसे ऊपर क्या है, do and background. जो हम, हम मैं आपको बताया था कि हमारे बैकग्राउंड में यूज करने के लिए कॉल बैक मेथड्स हैं। तो यहाँ पे आप देखो जो हमारा ये वाला do in background वाला मेथड है, ये क्या है, एब्स्ट्रैक्ट मेथड है गाइस, एब्स्ट्रैक्ट मेथड है। और यहाँ पे पैरम्स यूज हो रहे हैं, पैरम्स मतलब ये पैरामीटर लेगा, राइट। तो बेसिकली गाइस क्योंकि ये क्या है, एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड है, हमें इसे क्या करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा मेथड को, राइट। इसे हमें इंप्लीमेंट करना पड़ेगा और इंप्लीमेंट कैसे करेंगे, इसे ओवरराइट करके गाइस। तो यहाँ पे आपको ये भी देख सकते हो, इसके नीचे भी डॉक्यूमेंटेशन लिखी हुई है, override this method to perform a computation on a background thread. तो बेसिकली गाइस जो हमारे एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, जो, अ, एक तरीके से गाइस होते हैं डिफाइंड, उसकी स्टेट डिफाइंड होती है बट उसकी फंक्शनैलिटी डिफाइंड नहीं होती है, तो वो कौन से होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स। और उन एब्स्ट्रैक्ट मेथड को गाइस हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है, उन एब्स्ट्रैक्ट मेथड को क्योंकि वो इंप्लीमेंट होते हैं खाली, तो हमें उसे क्या करना पड़ता है, ओवरराइट करना पड़ता है। तो हर मेथड को हमें ओवरराइट नहीं करना होता किसी क्लास की जो हम यूज कर रहे हैं, इनहेरिट कर रहे हैं, लेकिन जो एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स होते हैं गाइस हमें उसे ओवरराइट, क्योंकि कई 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 लोग मुझसे क्वेश्चन पूछ चुके हैं कि सर, अ, किस मेथड को हम ओवरराइट करेंगे, हम हर मेथड को ओवरराइट क्यों नहीं करते अगर किसी और क्लास के मेथड को हम यूज कर रहे हैं, क्योंकि गाइस हमारी पूरी जो फ्रेमवर्क बना ही ऐसी है कि हम दूसरी क्लासेस के जो मेथड हैं उन्हें यूज करते हैं, राइट, कॉल बैक मेथड्स को। उसमें हमें ये कैसे पता चलेगा कि को-, कई लोग ये पूछ चुके हैं कि सर हमें ये कैसे पता चलेगा किसी मेथड पे तो हमें ओवरराइट करना है और किसी मेथड को ऐसे ही कॉल कर लेना है। तो वो ऐसे पता चलता है, आप डॉक्यूमेंटेशन पढ़ो, उसको देखो कि कौन सा तो एब्स्ट्रैक्ट मेथड है और कौन सा क्या है, नॉर्मल मेथड है। तो जो नॉर्मल मेथड्स होते हैं, जैसे जो एब्स्ट्रैक्ट नहीं होंगे गाइस, उनके लिए हमें ज़रूरत नहीं है ओवरराइट करने के लिए, क्योंकि वो डायरेक्ट हम क्या यूज़ कर सकते हैं उसकी प्लेस होल्डर इमेजेस को, मतलब जो प्लेस होल्डर पैरामीटर्स हैं उसको यूज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। लेकिन जो एब्स्ट्रैक्ट होते हैं गाइस, उसमें जो चीज़ लिखी हुई नहीं है तो हमें उसे ओवरराइट करके उसकी फंक्शनैलिटी को क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा ओवरराइट करके। तो इसमें हमारे आप देख सकते हो बहुत सारे पैरामीटर्स मेथड्स हैं जो कि इसमें हमारी Async Task में यूज होते हैं गाइस। जैसे वॉइड में ऑन कैंसल्ड, ऑन कैंसल्ड आ गया, राइट। तो इसके वो आ गए एक जो गाइस हमने देख लिए हैं मेथड्स, कौन से कॉल बैक मेथड, एक तो ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट और ऑन प्री एग्जीक्यूट। इसमें आप देख सकते हो पोस्ट एग्जीक्यूट में रिजल्ट क्या ले रहा है, पैरामीटर्स ले रहा है, जो किस पे रन कर रहा है, run on the UI thread after, किसमें, do in background वाले उसमें रन होने के लिए, राइट। उसके बाद रन होने के लिए, बैकग्राउंड वाला रन होने के बाद पोस्ट एग्जीक्यूट रन होगा, और प्री एग्जीक्यूट कब रन होगा, बिफोर होगा बैकग्राउंड के, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फिर गाइस ऑन प्रोग्रेस अपडेट आएगा और पब्लिश प्रोग्रेस आएगा। ये क्या है गाइस, अलग अलग क्या है हमारे पास इसके Async Task के मेथड्स हैं, कॉल बैक मेथड्स हैं, जिनको हम यूज कर सकते हैं अपनी किसके लिए, वर्किंग के हिसाब से। गाइस हमें जो प्रोसेस करवाना है, अगर रिक्वेस्ट करवानी है खाली तो तीन मेथड से हो जाएगा। अगर उसमें कोई डाउनलोडिंग भी हो रही है तो उसके लिए हमें और मेथड्स लगाने पड़ेंगे, या फिर और कोई प्रोसेस हो रहा है तो उसमें और मेथड्स लगाने पड़ेंगे, राइट। तो गाइस वो तो ये वाले जो कॉल बैक मेथड्स होते हैं ये हमें अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से क्या हम चेंज करते रहेंगे और ऐड और सब्ट्रैक्ट करते रहेंगे, जो से ज़रूरत होगी वो लगा लेना आप, राइट। तो इसमें हमारे पास एक एग्जाम्पल भी है यहाँ पे। अगर आप इसमें डॉक्यूमेंटेशन में थोड़ा नीचे जाओगे, जिसमें क्या कर रहा है, डाउनलोड वाला एक हमें वो दिखाया है इसने, डाउनलोड फाइल टास्क एक बैकग्राउंड की एक अलग इसने क्लास बना ली, राइट, कि अगर इसे अपने ऐप में कोई डाउनलोड कर रहा होगा और इसने किसकी प्रॉपर्टी इनहेरिट कर ली है, Async Task की प्रॉपर्टीज इनहेरिट कर ली हैं। इसमें हमारे तीन पैरामीटर्स ले लिए इसने Async Task में, और फिर क्या do in background इसने कॉल बैक मेथड ले लिया। उसके बाद गाइज यहाँ पे पूरे, यहाँ पे पूरा सिंटैक्स है, कौन कौन से हमारे मेथड्स लगे हुए हैं आप देख सकते हो। यहाँ पे क्या है, प्रोटेक्टेड मेथड है, मैंने आपको बता दिया क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट है, उसमें हमने देख लिया था कि जो जितने भी अभी हमने जो इसकी डॉक्यूमेंटेशन मेथड देखे थे उसमें देखा था आपने कि वो सब क्या है, प्रोटेक्टेड है। और यहाँ पे एक क्या लगा दिया हमने, प्रोग्रेस अपडेट का एक मेथड लगा दिया, और एक क्या लगा दिया, पोस्ट एग्जीक्यूट वाला मेथड लगा दिया, राइट, जिसमें क्या होता है हमारा रिजल्ट आता है जो बैकग्राउंड के बाद रन होता है हमारा। तो ये तो हो गया गाइस ये एग्जांपल। इसको थोड़ा सा अभी किसमें डिटेल में हम आगे मैं बताऊंगा आपको इसमें क्या क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है।